तो दोस्तों जो लोग मेरे को बहुत पुराने टाइम से फॉलो करते आए हैं तो उन लोगों को पता है कि मेरे को cichlid fish कितना ज़्यादा पसंद है। इसीलिए दोस्तों मैं cichlid fish खरीदने के लिए एक फार्म में गया था, तो वहाँ का जो दादा है दोस्तों बहुत ही अच्छे से मेरे को पूरा सिखा दिया cichlid fish को किस तरह से बीट करना है, किस तरह से उसे रखना है, उसके मुंह से कैसे बच्चा निकालना है, वो सब कुछ उन्होंने मेरे को अच्छे से बता दिया। तो आज की इस वीडियो को दोस्तों पूरा देखिए, पूरा मैं आपको बताऊंगा दोस्तों वो दादा ने क्या क्या बोला है, तो मेरे को क्या क्या बेनिफिट हुआ और दादा का जो व्यवहार है, यानी कि दादा का जो मतलब बात करने का तरीका और उनका जो बिहेवियर है बहुत ही अच्छा है, ठीक है। यही वो दादा है, इनका एक तालाब भी है दोस्तों, इनका एक नहीं तीन या फिर चार तालाब है, मेरे को एग्जैक्ट पता नहीं है। तो वो सभी में दोस्तों फ़िश करता है, ठीक है, ऑर्नामेंटल फ़िश, कलर फ़िश तालाब में यानी कि पॉन्ड में पालता है, ठीक है। तो ये जो तालाब है दोस्तों ये अभी साफ़ किया जा रहा है। हम लोग जब गए थे तो ये तालाब साफ़ किया जा रहा था। तो सब कुछ दोस्तों आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे, तालाब में किस तरह से मछली पालना है वो भी बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जब हम जा रहे थे दोस्तों थोड़ा सा मैं बाइक में शूट किया था। अब ज़्यादा मैं दोस्तों ऐसे बाइक में वगैरह मैं शूट नहीं करता हूँ क्योंकि ऐसे शूट करना बहुत ही डेंजरस हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों मैं आप लोगों को भी कभी रिकमेंड नहीं करूँगा कि बाइक या फिर स्कूटी में जाते वक्त ऐसे व्लॉगिंग करो। मैं सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए थोड़ा सा व्लॉगिंग किया था। और जो लोग दोस्तों हमारे लोकल में रहते हो ज़रूर से बताना ये रास्ते का नाम क्या है, ठीक है। तो ये आप लोग कॉमेंट करके बताना जो लोग लोकल से है। बाकी दोस्तों हम लोग जब वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ के थोड़ा सा अंदर है, ठीक है, उनका जो तालाब है, तालाब में अभी काम चल रहा है साफ़ सफाई का। तो वो उनका जो तालाब है वो थोड़ा अंदर की तरफ है, तो हम लोग अभी जा रहे हैं उनके तालाब में। अभी तालाब में जाने के टाइम दोस्तों देखिए यहाँ पे उनका तालाब है और कितना अच्छा नेचुरल हैबिटेट में इनका तालाब है। यहाँ पे मछली जो है वो बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा, यहाँ पे धूप भी अच्छे से खिलता है। और दादा का कहना है कि जब ये तालाब उन्होंने लिया था तब यहाँ पे बहुत ज़्यादा पेड़ वगैरह था, इसमें मतलब तालाब का हालत ख़राब था। दादा ने पूरा यहाँ पे दो सालों से साफ़ सफाई वगैरह करके मछलियाँ पाल रहा है, तो अभी तालाब का हालत अभी ऐसा आ रहा है। तो आप देख सकते हो दोस्तों दादा बहुत ही मेहनत करते हैं और तालाब अभी साफ़ कर रहा है, पूरा तालाब को साफ़ करेगा। करने के बाद दस या पंद्रह दिनों के बाद जितना भी दोस्तों फ़िश है, cichlid fish जितना भी है इनके पास सात से आठ हज़ार के ऊपर cichlid fish है, तो वो सभी cichlid fish इस तालाब में छोड़ देगा, ठीक है। तो आप लोगों को दोस्तों अगर वो छोड़ने का वीडियो चाहिए, मैं इस ज़्यादा से बात करके वो वीडियो आपको दिखाऊंगा, ठीक है। ज़रूर से मेरे को कमेंट करके बताओ और मेरे ब्लॉगिंग चैनल को तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग आपको मिलता रहेगा। बाकी दोस्तों इस दादा का फार्म भी आगे वीडियो में दिखाऊंगा, आप लोग वीडियो को एंड तक देखो, आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगा।
तो सबसे पहले दोस्तों दादा का ये जो तालाब में यानी कि पॉन्ड में जितना भी खरपतवार है, यानी कि जितना भी पेड़ पौधे जो पानी में ग्रो हो चुका है, वो सब कुछ दादा निकाल रहा है, ताकि पानी में जब मछली छोड़ेगा तो वो मछलियों को घूमने के लिए ज़्यादा जगह मिलेगा। तो मछलियाँ क्या है दोस्तों, पूरा तालाब में स्प्रेड होके अच्छे से ग्रो हो पाएगा। इसीलिए पूरा जितना भी खरपतवार है, जितना भी पानी में कचरा वगैरह है, वो सब कुछ दादा निकाल रहा है। और इस पानी में दोस्तों आप देख सकते हो कोई भी प्लास्टिक का कचरा वगैरह नहीं है, ठीक है। और ये दादा का नाम जीत है, ठीक है। इसी ने मेरे को पूरा जो यहाँ का कांटेक्ट है वो दिया है। और इस दादा को दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से मैं शुक्रिया बोलना चाहूँगा, क्योंकि ये दादा के वजह से ही मैं cichlid fish ला पाया हूँ, ठीक है। तो आप लोग कमेंट में thank you जीत दा बोल के स्पैम कर देना, ठीक है। बाकी दोस्तों ये जो दादा है अभी काम पे लगे हैं, बहुत मेहनत करते हैं। अब ये जितना भी खरपतवार है वो सब साफ़ किया जा रहा है। और जो मैं बोल रहा था दोस्तों, यहाँ पे कोई प्लास्टिक का कचरा नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो तालाब है वो थोड़ा सा मतलब घर वगैरह से दूर है, थोड़ा यहाँ पे जंगलों के बीच है। तो इसमें क्या है दोस्तों, कोई भी यहाँ पे प्लास्टिक का कचरा वगैरह फेंकना नहीं है। बाकी दोस्तों ये दादा ने हमारे लिए जो नारियल का नया नारियल हुआ है, उसे आप बांग्ला में डाब बोलते हैं, तो डाब हमारे लिए इस दादा ने काट दिया था। और ये डाब दोस्तों मैं अगर बताऊं बहुत ही ज़्यादा पानी था, ठीक है। एक खा के ही हमारा पेट पूरा भर चुका था, क्योंकि हमारे स्टेशन के बगल में या फिर जो रास्ते में बेचते हैं वो भाई बहुत ही छोटा होता है, ठीक है। मगर ये जो साइज़ है ना, मतलब नारियल का या फिर डाब का जो बोल सकते हो, कोकोनट भी बोलते हैं इंग्लिश में इसे, तो इसका जो साइज़ है दोस्तों नॉर्मल जो रास्ते में बिकता है उससे तीन गुना होगा, नहीं तो नहीं दो गुना तो होगा ही। बाकी स्टाइल देख लीजिए आप कैसे ये उठाते हैं पानी से। तो ज़रूर से दोस्तों कमेंट करके बताना ये स्वैग आपको कैसा लगा। बाकी दोस्तों तालाब को आप लोग देख ही सकते हो, गहरा भी है। ये दादा जो है वो तैर के आ रहे हैं। टोटल समझो ये तालाब का आठ फुट तक गहरा होगा, ठीक है। आठ फुट समझ सकते हो, बहुत ही ज़्यादा होता है, आठ फुट कम नहीं होगा। तो आठ फुट गहरा पानी है। और तालाब का लेंथ मेरे को आइडिया नहीं है, आप लोग देख लो, मैं आपको दिखा रहा हूँ लेंथ, आप लोग देख लो कितना लेंथली मतलब होगा। और इस इमेज में आप लोग बताना, ठीक है, ये बंदा कौन है और क्या कर रहा है, एक बार आप लोग बताना। बाकी ये तालाब वगैरह साफ़ हो गया था, उसके बाद हम लोग दादा के जो फार्म है वहाँ पे आ चुके थे। और यहाँ पे दादा ने गोला बारूद वगैरह रखा है, दिवाली में जितना भी गोला बारूद है वो सब रखा है। और दादा का एक्वेरियम का भी सेटअप है, मगर अभी दादा का घर में रेनोवेशन का काम हो रहा है, इसलिए दादा ने एक्वेरियम वगैरह थोड़ा सा अभी साइड में रखा है। और इसमें दोस्तों DAMASONI का फ्राई है, ठीक है। दादा हाथ से DAMASONI CICHLID का फ्राई निकल के भी दिखाएगा। बाकी आप लोग वीडियो के आगे देखते रहे हो। और यहाँ पे दोस्तों मैंने क्या क्या चिकलेट लिया वो आपको बता देता हूँ, ठीक है।
फाइव बैंड का चिकलेट लिया है, फाइव बैंड का मेल और फीमेल लिया। कितना क्वांटिटी लिया है वो मेरे मेन चैनल पे वीडियो आ जाएगा और नेक्स्ट ब्लॉग में भी मैं आपको दिखाऊंगा इस चैनल पे कि कहाँ पे मैंने रखा है। और ये मेरा जामाई बाबू है, मतलब मेरा दीदी का पति है, इन्हीं के साथ मैं आया हूँ। और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों फाइव बैंड मैंने लिया है बहुत सारा। फाइव बैंड का जो फीमेल है दोस्तों उसके मुंह में ऑलरेडी अंडा था, किसी किसी फाइव बैंड के मुंह में फ्राई भी था, तो उसी को दादा ने मेरे को दे दिया, ठीक है। और दादा का दोस्तों एक ऑफ़र मेरे को बहुत ही अच्छा लगा, जो वेनस चिकलेट दादा ने मेरे को दिया था, ठीक है। उसका मेल फीमेल थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो रहा था, मगर दादा ने 95% कन्फर्म मेल फीमेल दिया है। बाकी अगर फिर भी कोई गलती हो जाता है, दादा ने बोल दिया है कि तुम मेरे पास लाओ मछली, मैं आपको एक्सचेंज करवा दूंगा। तो ये ऑफ़र दोस्तों कोई भी नहीं देगा। दादा का जो बिहेवियर है और दादा का जो बात करने का तरीका है मेरे को बहुत ही अच्छा लगा, ठीक है। कोई और मछली सेलर ऐसे बोलेगा नहीं आपको कि मछली आप लाओ एक्सचेंज करके दूंगा, कोई भी ऐसा नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। और फाइव बैंड का जो चिकलेट है उसका कलर और क्वालिटी देख सकते हो। मेरे पास आने के बाद कलर थोड़ा फेड हो चुका था, मगर अभी मैं कुछ दिन रख के अगर ट्यूबफेक्स वगैरह खिलाऊंगा, आशा करता हूँ कि कलर आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारा चिकलेट है, मैं धीरे धीरे एक दो करके आपको दिखा दिखाते जा रहा हूँ। और प्राइस की बात करें दोस्तों, प्राइस जो है दादा अभी ये जो चिकलेट का पूरा स्टॉक है वो तालाब में उतरने वाला है। किसी का अगर चाहिए दोस्तों, मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में या फिर मेरे कमेंट फर्स्ट कमेंट में दादा का नंबर दे दूंगा, ठीक है, आप वो उससे कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, कोई भी नॉर्मली कांटेक्ट मत करो, जिसको मछली लेना है वही कांटेक्ट करो, क्योंकि दादा बहुत बिजी रहता है। और ये गया वेनस चिकलेट, वेनस चिकलेट या मेल है दोस्तों, ठीक है। मेल का कलर आपने देखा था कैसा है, तो यही है दोस्तों उनके पास क्वालिटी का मछली। तो आपको अगर चाहिए आप जाके ले सकते हो, दादा का नंबर डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मैं डाल दूंगा। और जीत दा को दोस्तों फिर से एक बार शुक्रिया, उनके वजह से ही मैं ये cichlid fish ला पाया हूँ। और फ्यूचर में भी जीत दा मेरे को बहुत सारा कॉन्टैक्ट ऐसे करवा के देगा, क्योंकि उनके पास दोस्तों बहुत सारे ऐसा नंबर है जिसके पास मछलियाँ पालता है ऐसे। और जीत दा के पास भी नॉलेज है दोस्तों मछली मछली वगैरह पालने का। बाकी दोस्तों यहाँ पे DAMASONI का चिकलेट है और डॉल्फिन भी है। मैंने जितना भी चिकलेट लिया है वो सब कुछ आपको दिखाता जा रहा हूँ, ठीक है, एक के बाद एक। और जब दोस्तों DAMASONI के मुंह से फ्राई निकाला जाएगा तब देखना कितना सुंदर आपको दिखेगा। बाकी यहाँ से छांट के हमने मछली ले लिया है और इसमें हम लोग मछली उठा रहे हैं, ठीक है। जितना भी मछली है दोस्तों देखिए कैसा क्वालिटी और कलर है, ये सब मछली मैं लेके जा रहा हूँ। और यहाँ पे हम लोग मतलब सॉर्टिंग करके जितना भी मछली हो रहा है सब कुछ हम लोग यहाँ पे उठा रहे हैं, ठीक है। और क्वालिटी थोड़ा आपको मैं हाथ में उठा के भी दिखा देता हूँ। ये देखिए ये डॉल्फिन है, डॉल्फिन का क्वालिटी देखिए दोस्तों, तो डॉल्फिन का जो ब्लू कलर है मेरे पास आके थोड़ा सा फेड हो गया है, आशा करता हूँ फ्यूचर में ठीक हो जाएगा, दो तीन दिन के अंदर ही ठीक हो जाएगा। अभी स्ट्रेस में था इसलिए शायद से ऐसा हुआ है। और दोस्तों खाने में क्या दूंगा मैं, ठीक है, मैं खाने में अभी इनको सभी को ट्यूबफेक्स वाम देने वाला हूँ। और रेमी रेजी भी इनके पास है दोस्तों, मगर रेमी रेजी का थोड़ा सा दादा ने बोला कि भाई रेमी रेजी अभी कुछ दिन के बाद लेके जाओ, क्योंकि अभी रेमी रेजी का क्या है ठंडा पड़ जाएगा तो बहुत दिक्कत आ जाएगा। और ये है जिद्दा, और जो गले में ब्लूटूथ पहना था वो मेरा जामाई बाबू है। और ये दादा तो मछलियाँ मतलब सॉर्टिंग कर ही रहा है। तो देख सकते हो दोस्तों मछली का क्वालिटी मेरे हिसाब से बहुत ही बढ़िया है, प्राइस भी आपको बहुत लो मिल जाएगा। शायद से दोस्तों प्राइस आप लोगों को मतलब क्वांटिटी के हिसाब से वैरी करेगा, इसलिए मैं प्राइस इस वीडियो में नहीं बताने वाला, क्योंकि दादा से आप सीधा कांटेक्ट कर लो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर दे दिया है, सीधा कांटेक्ट कर लो। और मेरे को जो प्राइस पड़ा है दोस्तों वो वीडियो में आगे मैं बता दूंगा, ठीक है। मेरे को कितना प्राइस पड़ा है वो बता दूंगा, क्योंकि क्वांटिटी के हिसाब से प्राइस वैरी कर सकता है। अगर आप डिटेल में दो तीन लेने जाओगे तो प्राइस ऑब्वियसली ज़्यादा होगा, अगर आप पचास या फिर एक सौ लोगे तो प्राइस नॉर्मली कम हो जाएगा। तो ये दोस्तों हर जगह में होता है, तो यही बात है। अगर आपको ख़रीदना है तो दादा से सीधा कांटेक्ट कर लो, नंबर तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे ही रहा हूँ। और दादा का जो टैंक है दोस्तों, ये टैंक पूरा ग्रीन वाटर है, ठीक है। अब ग्रीन वाटर का कितना ज़्यादा बेनिफिट है आप लोगों को तो पता ही है। ग्रीन वाटर के ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। ग्रीन वाटर दोस्तों इतना ज़्यादा बेनिफिशियल है, अभी जो सर्दी का मौसम आने वाला है, मैं बोलूँगा अगर आप कर पाओ तो सभी टैंक में ग्रीन वाटर बना लो, ठीक है। और ये दोस्तों DAMASONI CICHLID है, ठीक है। DAMASONI CICHLID का क्वालिटी देखो, चिकलेट में दोस्तों जितना भी चिकलेट आता है सबसे मेरा फेवरेट DAMASONI CICHLID है, ठीक है। क्योंकि इसका कलर एक बार जो देखेगा ना वो पूरा दंग रह जाएगा, इतना अच्छा कलर होता है। बाकी फाइव बैंड को चिकलेट में भी बढ़िया कलर होता है, मगर इसके जैसा नहीं। और आपका फेवरेट cichlid fish कौन सा है मेरे को कमेंट करके बताना, ठीक है। मेरा तो DAMASONI CICHLID है, क्योंकि इसका साइज़ भी ज़्यादा होता नहीं है, मगर कलर बहुत अच्छे होता है। तो आप लोग कमेंट करके बताना। और दादा हाथ में उठा के दिखा रहा है, देख लीजिए कितना अच्छा कलर है। और ये सभी एडल्ट मछली है, ठीक है। इनके मुंह में बच्चा ऑलरेडी आ चुका है, और जिन जितना भी मेरे को दादा ने दिया है सभी के मुंह में बच्चा है। और मैं खुद आपको ब्रीडिंग करके भी दिखाऊंगा। तो दादा से मैंने पूरा बातचीत कर लिया है, किस तरह से क्या करना है, क्या नहीं करना है, खाना क्या देना है, कैसे रखना है, टेम्परेचर क्या होगा, पानी में ऑक्सीजन पंप कैसे लगाना है, हाइडिंग प्लेस यानी कि छुपने का जगह कैसा देना है, वो सब कुछ मैंने दादा से बात कर लिया है। बाकी मछली तो आप लोग देख ही रहे हो, ठीक है।
तो कितना पीस लिया है दोस्तों, ये बहुत सारे लोगों का भी मैं मतलब मन में डाउट होगा कि मैंने कितना पीस मछली ख़रीदा है। तो बोल देता हूँ दोस्तों, मैंने बहुत ही ज़्यादा लिया है, बहुत ही ज़्यादा से मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा मैंने लिया है। तो आप लोगों को मेरे मेन चैनल पे वीडियो आ जाएगा और कुछ ही दिनों में मैं ब्लॉगिंग चैनल पे भी ब्लॉग डाल दूँगा मेरे फार्म का क्या क्या अपडेट है। और दादा का ये फार्म में थोड़ा सा दिखा रहा हूँ जितना भी फार्म है, और हमें कहाँ पे खड़ा होकर वीडियो बना रहा हूँ ये बोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पूरा ऊपर के तरफ बैठ के। और ये जीत थोड़ा मछली का मुंह दिखा रहा है, मुंह में फ्राई है, ठीक है, इसके मुंह में फ्राई है। अभी ये मुंह खोल नहीं रहा है, मैं दिखाऊंगा, ठीक है, आगे दिखाऊंगा वीडियो में। मुंह खोल के जो फ्राई निकल निकलेगा वो मैं दिखाऊंगा अभी। मैं जब आया था दोस्तों उससे पहले ये जिद्दा और फार्म का जो ओनर है वो दादा मिलके जो DAMASONI का फ्राई है वो निकालता था, ठीक है। मगर अभी DAMASONI का फ्राई के अलावा कोई दूसरे चिकलेट का फ्राई वो लोग निकाल नहीं रहा है, क्योंकि उसमें मुनाफा कम है। DAMASONI cichlid का थोड़ा सा फ्राई का प्राइस ज़्यादा होता है, इसलिए ये दादा थोड़ा ज़्यादा DAMASONI का फ्राई निकालता है। बाकी दोस्तों मैं फिर से बोलना चाहूँगा, इन दादा का जो बिहेवियर है बहुत ही अच्छा है, ठीक है। आप लोगों को मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा, क्योंकि दोस्तों देखो जो बंदा अच्छा मछली देता भी है उनका अगर बिहेवियर ख़राब होगा ना, कोई उनसे मछली खरीदेगा नहीं, मेरा पर्सनली मानना यही है। मगर इस दादा का जो बर्ताव है दोस्तों मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। और मैंने जो ऑफ़र, मेरे को ये दादा ने जो ऑफ़र दिया था कि मछली अगर मेल फीमेल क्वांटिटी में इधर उधर हो गया तो तुम मेरे पास मछली रिटर्न लाओ, मैं एक्सचेंज करवा के दूंगा। ये कोई ऑफ़र देगा नहीं, ठीक है। मैं तो मेनली ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए ले रहा हूँ, सेलिंग के लिए ले नहीं रहा हूँ। तो दादा ने पूरा कॉन्फर्म बोल दिया है कि भाई तू लेके जा, अगर कोई दिक्कत आया तो मैं एक्सचेंज करवा के दूंगा। ये दोस्तों बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि एक ब्रीडर हिसाब ब्रीडर के हिसाब से मैं अगर बोलूँ तो मेल फीमेल का क्वांटिटी बहुत वैरी करता है, ठीक है। मेल फीमेल का क्वांटिटी अगर थोड़ा इधर उधर हो जाएगा तो बच्चों का जो क्वालिटी है या फिर बच्चा हैच होने का जो टेंडेंसी है 95% से गिर के शायद 70% भी हो सकता है, ठीक है। अब समझो फीमेल ने 100 अंडा दिया, उसमें से समझो साठ अंडे हैच हुआ, अगर मेल का क्वांटिटी कम होगा तो ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो ये दादा का कहना है हमेशा थोड़ा ज़्यादा मेल रखो, मेल ज़्यादा रखने से क्या है फीमेल जल्दी जल्दी अंडा देता है और अंडों का हैचिंग रेट भी ज़्यादा होता है। तो किसी भी मछली के लिए दोस्तों आप मेल का ज़्यादा क्वांटिटी रख सकते हो, मगर हाइडिंग प्लेस थोड़ा ज़्यादा देना, ठीक है। बाकी अब ये दादा मछली का मुंह जो है वो खोल के बच्चा निकल चुका है। और ये जो बच्चा है दोस्तों ये अभी ज़्यादा मतलब हो हुआ नहीं है, ठीक है। ये बच्चे का उम्र बहुत कम है और आप देख सकते हो एक योग जो है वो पेट के साथ लगा हुआ है। इस बच्चे को दोस्तों आप लोगों को निकालना नहीं है, ठीक है, क्योंकि इस बच्चे का लाइफ मतलब ज़िंदा रहने का जो चांस है वो कम होता है। अगर पूरा जो बच्चा है वो पूरा अच्छे से निकल जाएगा, पूरा अंडों में से मतलब जितना भी एक योग है वो पूरा पेट में नहीं रहेगा, वो वाला बच्चा अगर आप लोगों को मिलेगा तो वो वाला बच्चा सबसे अच्छा होता है। ये वाला बच्चा क्या है दोस्तों, थोड़ा सा मारने का चांस होता है। समझो ये अभी पंद्रह से बीस बच्चा निकला है तो इसमें से समझो पाँच या चार बच्चा मर भी सकता है या फिर नहीं भी मर सकता है, कोई गारंटी नहीं है। क्योंकि ये बच्चा जो है वो एक दो दिन या फिर तीन दो दिन हुआ है, ठीक है, दो दिन हुआ है तो पेट में से जो अंडों का जर्दी है यानी कि एक ही सो एक सैक बोलते हैं, तो वो अभी सूखा नहीं है। अब ये जो फीमेल के मुंह से बच्चा निकाला जा रहा है, इसका देखना दोस्तों, पूरा जो बच्चा है वो पूरा फील्ड स्विम कर रहा है और सभी बच्चों के पेट में जो एक योग है वो लगा नहीं है, ठीक है। तो ये वाला बच्चा का क्या है दोस्तों, ये वाला बच्चे का ज़िंदा रहने का चांस ज़्यादा है, ठीक है। तो आप देख लो ये कौन सा बच्चा निकाला जा रहा है। तो इसी का मतलब जो बच्चा है दोस्तों इसी तरह से निकाला जाता है, ठीक है। किसी भी चिकलेट का, ज़्यादातर चिकलेट जो है वो माउथ ब्रीडर होता है। माउथ ब्रीडर यानी कि मुंह में बच्चों को लेके वो बड़ा करता है, बड़ा करने के बाद मुंह में जब उसका बच्चा जो है वो फिट नहीं रह पाता है तब वो अपने बच्चे को छोड़ देता है, ठीक है। कोई भी चिकलेट हो, चाहे वो DAMASONI हो, फाइव बैंड हो या फिर वेनस चिकलेट हो, सभी के मुंह में से इस तरह से बच्चों को निकालना पड़ता है। और जब तक फीमेल अपने बच्चों को छोड़ नहीं देगा मुंह से तब तक वो फीमेल कुछ खाएगा नहीं, ठीक है। तो इसलिए फीमेल थोड़ा दुबला पतला हो जाता है। और जब भी वो बच्चों को निकाल लिया जाएगा मुंह से तब भी वो पूरा मतलब बहुत ज़्यादा खाएगा, भयंकर खाएगा। इस टाइम पे दोस्तों आप लोगों को अच्छे से फीडिंग करना है, लाइव फूड वगैरह। और अभी दोस्तों हमारा जितना भी मछली है वो काउंटिंग चल रहा है, तो काउंटिंग का पूरा वीडियो मैं नहीं दिखाने वाला क्योंकि तो रिवील हो जाएगा मैंने कितना लिया है, मैं दूसरे वीडियो में बताऊंगा। और बाकी रास्ते में एक शॉप से हम लोग जो गैस ऑक्सीजन हमारे जो मतलब <coughs> माफ़ करना, जो ऑक्सीजन है हम लोग हमारे बैग में भर रहे थे क्योंकि हम लोग थोड़ा दूर जाने वाले हैं। जो फार्म है हमारे घर से थोड़ा दूर है, सॉलोप में है, ठीक है। सॉलोप से हम लोग सांकराइल में आने वाले थे, तो वहाँ से थोड़ा दूर है, डिस्टेंस ज़्यादा है, तो इसलिए दोस्तों हम लोग ऑक्सीजन का पूरा पैकेट में भर लेने वाले हैं। तो ऑक्सीजन करवाने के बाद हम लोग यहाँ से चले जाएंगे। और जो एरवाना देखा दोस्तों, वो एरवाना का प्राइस दुकानदार का कहना है सोलह सौ रुपये है, ठीक है। बाकी आप लोगों के वहाँ अभी एरवाना का प्राइस, सिल्वर एरवाना का प्राइस कितना चल रहा है मेरे को कमेंट करके बताना। और फिर से एक बार दोस्तों जीत दा का बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी हमारा ऑक्सीजन पंप वगैरह सब लग चुका है, हमारे जो बैग है उसमें ऑक्सीजन भी भर चुका है। और आप लोग दोस्तों दुआ करना कि मैं cichlid fish ब्रीडिंग में भी अच्छे से कामयाब हो जाऊं, ताकि आप लोगों को सस्ते से सस्ते प्राइस में मैं cichlid fish दे पाऊँ। बाकी दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही था। तो ये वाला ब्लॉग दोस्तों कुछ ज़्यादा ही लंबा हो गया, ठीक है। सत्रह मिनट यानी कि सेवनटीन मिनट ट्वेंटी सेवन सेकेंड का ब्लॉग अभी हो चुका है। तो इतना लेंथी ब्लॉग अभी तक कौन-कौन देख रहा है मेरे को पता नहीं। और जो लोग दोस्तों देख रहे हो, ठीक है, अभी जो लोग देख रहे हो कमेंट सेक्शन में एरवाना लिख के तीन हार्ट स्पैम कर दो, ठीक है।
एरोवाना लिख के तीन रेड हार्ट स्पैम कर दो। ज़रूर से दोस्तों स्पैम करना जो लोग अभी तक ये ब्लॉग देख रहे हो, क्योंकि मेरे को पता है ज़्यादातर लोग यह बोर होके ब्लॉग देखना बंद कर देता है, उनको इन्फॉर्मेशन से कोई मतलब नहीं होता है। क्योंकि दोस्तों मेरा ब्लॉग में एक एक मिनट इन्फॉर्मेशन से भरा होता है, ठीक है। जो लोग फार्मिंग करना चाहता है या फिर ब्रीडिंग करना चाहते हैं उनके लिए एक एक मिनट इन्फॉर्मेटिव होता है। तो ज़रूर से दोस्तों आप लोग एरोवाना लिख के तीन रेड हार्ट्स कमेंट में लिख दो, ताकि मेरे को पता चले कौन कौन मेरा वीडियो एंड तक देखता है। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then be safe from corona virus, bye bye.